हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? So welcome to home study. Lecture में हमने बोनी फिशेस और कार्टिलेज फिशेस के बारे में बात की थी बहुत ही अच्छे से, और इस लेक्चर में हम बात करने वाले हैं ambhibians के बारे में, aves के बारे में, mammals के बारे में, reptiles के बारे में, सब के बारे में बात करने वाले हैं हम और बहुत ही डीपली उन्हें समझने की कोशिश करेंगे। तो बिना समय व्यर्थ किए हम स्टार्ट करते हैं हमारा lecture. So hey students, how are you all? I hope you all are fine and me also fine. Cartilage fishes के बारे में पढ़ा हमने, जॉलेस फिशेस के बारे में पढ़ा और उन्हें हमने नाम दिया साइक्लोस्टोमाटा, कॉन्ड्रिचथीज, ऑस्टिचथीज, बहुत सारी चीज़ें हमने उनके बारे में पढ़ी और हम इस लेक्चर में पढ़ने जा रहे हैं। फिलहाल हमारा जो पहला टॉपिक है वो है एम्फीबिया। यस, एम्फीबिया एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है। अब आने वाले जितने भी टॉपिक हैं वो इंटरेस्टिंग ही होने वाले हैं क्योंकि उन्हें हम जनरली अपनी आंखों से देख पाते हैं और महसूस भी करते हैं अपने डे टू डे लाइफ में। तो चलिए देखते हैं कि क्या ऐसा खास है उनमें। हैबिटेट, तो सबसे पहले हैबिटेट क्या होता है ambhibians का? तो ये एक्वेटिक में भी रह सकते हैं और टेरेस्ट्रियल भी रह। बॉडी फॉर्म इनकी क्या होती है? टू पेयर्स ऑफ लिम्स, इनमें लिम्स होते हैं two pairs. Body is divided into head and trunk. Tail may be present in some. तो मे बी प्रेजेंट की बात की है तो आप समझ जाइए कि ज़रूरी नहीं है कि ट्रंक, टेल सब में प्रेजेंट हो। टेल सब में प्रेजेंट नहीं होता, किसी में होता है किसी में नहीं होता है। स्टूडेंट्स आगे देखते हैं, यहाँ पे टू पेयर्स ऑफ लिम्स की बात की है तो यहीं पर एक अच्छा सा टॉपिक स्टार्ट हो जाना चाहिए कि आखिर ये लिम्स हैं क्या भाई। तो लिम्स जो होती हैं वो होती हैं एक जॉइंट स्ट्रक्चर जो एनिमल्स में पाई जाती हैं, ambhibians में और mammals में या पाई जाती हैं काफ़ी एनिमल्स में। ये जनरली उन्हें लोकोमोशन या अदर वर्क के लिए हेल्प करती हैं। नेक्स्ट बोला है कि body is divided into head and trunk, यानी हेड इन, इनकी जो बॉडी है वो कुछ पार्ट्स में डिवाइड होगी। जैसे कि हम ह्यूमंस की अगर बात करें, अगर हम मनुष्य की बात करें तो मनुष्य में एक होता है सर, बाकी का पार्ट होता है दो हाथ दो पैर, इस तरीके के उसके कुछ बॉडी पार्ट्स होते हैं जो डिवाइडेड होते हैं। इसी तरीके से ambhibians जो होते हैं, ambhibians जो हमारे एनिमल्स होते हैं जो कॉर्डेट्स में आते हैं Phylum, वो भी इसी तरीके से हेड और ट्रंक में डिवाइडेड होते हैं। आई होप आपको समझ में आ रहा है। यानी इनमें बहुत ज़्यादा डिविजन्स नहीं होता, normal head and trunk area है और टेल भी प्रेजेंट हो सकता है और पेयर्स ऑफ लिम्स इनमें पाए जाते हैं। तो इस तरीके से इनका कुछ स्ट्रक्चर होता है।
स्किन मॉइस्ट होती है and they do not have scales. अब तक हम स्केल्स की बात कर रहे थे। एक बात बोलना चाहूँगी स्टूडेंट्स, अगर आप मेरे लेक्चर को पहली बार देख रहे हैं या मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ पिछली वाली वीडियोस को जाइए और अभी तुरंत के तुरंत उसे देखिए, तब आप यहाँ पे आइए तो आपको ज़्यादा अच्छे से क्लियर होगा कि मैं यहाँ पे क्या बता रही हूँ। स्केल्स के बारे में मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया था और आज भी मैं आपको बता रही हूँ कि इनमें स्केल्स नहीं होते हैं, इनकी स्किन मॉइस्ट होती है या स्किन गीली गीली सी होती है। और आपने देखा होगा कि जब भी कभी, अ, कोई फ्रॉग आपको टच कर जाता है, अगर फ्रॉग कभी भी आपसे टच होकर गया तो बहुत ही गीला गीला सा फील आता होगा आपको, क्योंकि उनकी स्किन बहुत मॉइस्ट होती है और उसमें स्केल्स नहीं होते हैं। जब हम फिशेस की बात कर रहे थे तो हमने प्लैकॉइड स्केल्स और टीनॉइड स्केल्स के बारे में बात की थी। यहाँ पे ऐसी कोई, कोई भी ऐसा कोई किस्सा है ही नहीं, यहाँ पर ऐसी कोई कहानी है ही नहीं। नेक्स्ट देखते हैं। आईज में इनकी आईलिड्स भी होती हैं। देखिए कि बहुत ही अलग सा फीचर आया है। अब तक हम आईज की बात तो कर रहे थे बट आईलिड्स यानी जो आई को कवर करता है उसका फीचर नहीं पड़ा था, तो इनमें आईलिड्स पाई जाती हैं। किसमें? ambhibians में। Tympanum present which represents the ear, और इनमें ईयर भी होता है, इनमें टिम्पैनम प्रेजेंट होता है, यानी ये सुन सकते हैं बातों को और एक्सटर्नल आवाज को सुन सकते हैं, उसे फील कर सकते हैं। Alimentary canal, urinary and reproductive tracts open into a common chamber called cloaca, which opens up to the exterior. यानी इनमें एक ओपनिंग स्ट्रक्चर होता है जिसका नाम होता है क्लोका। अब इस क्लोका में क्या उप-, क्या क्या ओपन होता है, देखिए इसमें एलिमेंट्री कैनाल ओपन होता है, यानी इनका जितना भी डाइजेस्टिव वाला पार्ट है वो भी ओपन हो रहा है, यानी ये एनस का भी काम कर रहा है। यूरिनरी भी, यूरिनरी ट्रैक्ट भी इनका इसी में ओपन हो रहा है, साथ साथ में इनका रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट भी इसी कॉमन चेम्बर में ओपन होता है, जिसे हम कहते हैं क्लोका। ये याद रखिएगा, कई बार नाम पूछ लेते हैं कि क्लोका जो कॉमन ओपनिंग चैम्बर होता है वो कौन से क्लास, कौन से Phylum के कौन से क्लास में पाया जाता है, तो अक्सर इसका ऐसे टाइप के क्वेश्चंस होते हैं। Respiration by gills, lungs and skin. अच्छा, रेस्पिरेशन ये तीन तरीके से करते हैं, स्किन से भी करते हैं, गिल्स से भी करते हैं और इनमें लंग्स भी प्रेजेंट होता है और लंग्स से भी ये रेस्पिरेशन करते हैं। तो they have three modes for respiration, that is heart is three chambered. अच्छा, इनमें थ्री चैम्बर्ड हार्ट पाया जाता है और उसमें टू ऑरिकल और वन वेंट्रिकल होता है। ये क्वांटिटी जरूर याद रखिएगा, ऐसा ना हो कि ऑप्शन में दे दे कि वन ऑरिकल एंड टू वेंट्रिकल और आप उसको टिक करके आ जाएं और आपका आंसर गलत हो जाए, तो ये मत करिएगा। अभी के अभी देख लीजिए टू ऑरिकल और वन वेंट्रिकल होते हैं तो बात बराबर हो जाएगी और आपका आंसर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स होते हैं ये।
सेक्सेस इनमें सेपरेट होता है तो ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही शो करते हैं। और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इनका कहाँ से होता है? क्लोका, जो मैंने बताया था कि वो कॉमन ओपनिंग चैम्बर है जहाँ से रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट भी इनका ओपन होता है, तो वहीं से ही सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी करते हैं। फर्टिलाइजेशन इनका एक्सटर्नल होता है, ओविपेरस ये होते हैं और इनडायरेक्ट डेवलपमेंट शो करते हैं। होता है इनमें एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, समझ रहे हैं क्या होता है? हाँ, तो इनका वाटर में इनका जो फर्टिलाइजेशन होता है वो वाटर में होता है। ये एग्जाम्पल में देखिए बुफो जिसे हम कॉमनली टोड कहते हैं, राना जिसे हम कॉमनली फ्रॉग कहते हैं, हाइला ट्री फ्रॉग होता है, सैलेमेंडर सैलेमेंडर और एक लिमलेंस एम्फीबिया भी होता है। तो ये एग्जाम्पल्स आप लर्न कर लीजिएगा क्योंकि एग्जाम्पल्स भी कई बार पूछा जाता है और इसका एग्जाम्पल तो बहुत ही ईजी है, सबसे ईजी एग्जाम्पल मुझे इसका लगा क्योंकि अब जो आने वाले जितने भी हम क्लास के बारे में पढ़ने वाले हैं उनके जितने भी एग्जाम्पल्स हैं वो इजीली याद हो जाएंगे। अगर आपको एमसीक्यू बेस पूछ लिया ना तब तो आप गलत कर ही नहीं सकते। क्यों नहीं गलत कर सकते? क्योंकि इनमें हम अपनी डे टू डे लाइफ में इनको देख रहे हैं, इनको पहचानते हैं कि हाँ ये एम्फीबिया है, ये reptiles में आएगा, ये aves में आएगा, तो आपको पता होगा, तो आप इजीली उन्हें क्लासीफाई कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से तो आपको एग्जाम्पल्स में कोई ऐसा कुछ खास तो प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए, लेकिन हाँ इनका अगर कोई साइंटिफिक नाम है तो वो ज़रूर याद कीजिएगा क्योंकि कई बार ऑप्शन में आपको वो लोग इतने ईजी तो नहीं पूछेंगे कि वो आपको कॉमन नेम से पूछ लें, वो डेफिनेटली आपको पूछने वाले हैं उनके साइंटिफिक नेम से। तो साइंटिफिक नेम को याद कीजिए, उस पर ज़्यादा फोकस कीजिए क्योंकि आप बायोलॉजी के स्टूडेंट हैं। डायग्राम में देख लीजिए, डायग्राम में ambhibians का सैलेमेंडर और राना दो ही का एग्जाम्पल दिया गया है। ये देखिए, ये भी आप डे टू डे लाइफ में देखते हैं और इन्हें भी देखते हैं, और इनका जो क्लोका होता है वो यहाँ पे होता है। मैंने कुछ और भी डायग्राम शो किया है सैलेमेंडर का। ये होते हैं ट्री फ्रॉग। इनका ट्री फ्रॉग का थोड़ा सा जो स्ट्रक्चर होता है वो थोड़ा सा डिफरेंट होता है क्योंकि इनका जो लिम होता है वो थोड़ा सा एडेसिव होता है ताकि वो आराम से ट्री पे चढ़ के उन पे मतलब उनसे अटैच हो सके तो वो गिरे नहीं। नेक्स्ट देखते हैं। तो आ जाते हैं हम reptiles पे, जिनका class name refers to their creeping and crawling mode of for locomotion. इसका मतलब होता है, तो अब आप मुझसे पूछेंगे what is creeping and crawling, तो क्रीपिंग मतलब होता है धीरे धीरे एंड क्रॉलिंग मतलब होता है रेंगना। तो क्योंकि reptiles रेंग के धीरे धीरे चलते हैं इसलिए इनको हम reptiles बोलते हैं। तो I hope you may got this कि why reptiles are known as reptiles, क्योंकि they have a creeping and crawling mode for locomotion, यानी वो मूवमेंट के लिए क्रीपिंग एंड क्रॉलिंग मोड इस्तेमाल करते हैं। हैबिटेट इनका होता है terrestrial. Body form, body is covered by dry and cornified skin, epidermal scales और स्क्यूट्स। अभी यहाँ पे कुछ नए टर्म्स आए। कॉर्निफाइड स्किन की बात की गई है। कॉर्निफाइड स्किन क्या होती है? आपने कभी क्रोकोडाइल देखा है? क्रोकोडाइल की जो स्किन होती है वो आपने देखा है, वो कैसे उसमें हॉर्नी स्किन सी होती है, बहुत ही इस टाइप की खुदरी खुदरी सी स्किन होती है जो कि बहुत ही ज़्यादा हार्ड होती है, बहुत ही ज़्यादा ड्राई भी होती है और उस हॉर्न्स टाइप के उसमें स्ट्रक्चर्स से निकले होते हैं। तो वो होती है कॉर्निफाइड स्किन, से ड्राई भी बहुत है। स्क्यूट्स यानी उनकी जो लेयर होती है, वो जो स्केल्स की लेयर होती है उन्हें हम स्क्यूट्स कहते हैं। तो ये बात याद रखिएगा, ये होती है इनकी डिफाइनिंग फीचर। और टिम्पैनम प्रेजेंट होता है लेकिन ईयर की ओपनिंग नहीं होती है, जैसा कि एम्फीबिया में भी था। लिम्स में अगेन इनका टू पेयर्स ऑफ लिम्स होता है, लेकिन क्रोकोडाइल्स में एक्सेप्शन होता है। अगेन एक यहाँ पे स्टार वाला मार्क आ गया कि क्रोकोडाइल्स में फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है, वो याद रखना। पायोकिलोथर्मस यानी कोल्ड ब्लडेड होते हैं ये। स्नेक्स और lizard shed their scales and called skin casting. अच्छा, reptiles में स्किन कास्टिंग होती है। व्हाट इज स्किन कास्टिंग? कि वो अपनी स्किन को शेड यानी निकालते हैं, गिराते हैं। इनमें सेपरेट सेक्सेस होते हैं तो इनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा। फर्टिलाइजेशन भी इनका इंटरनल होता है। ओवीपैरस होते हैं ये और डायरेक्ट डेवलपमेंट शो करते हैं। एग्जाम्पल्स हैं इसका turtle, tortoise, tree lizard, garden lizard, crocodile, alligator, wall lizard, cobra, krait, viper. ये सारे एग्जाम्पल्स हैं जिन्हें आपको याद करना है डेफिनेटली, क्योंकि एमसीक्यू में भी और आपकी बोर्ड्स के एग्जाम में भी डायरेक्ट क्वेश्चंस एग्जाम्पल पे आते हैं। तो मेक श्योर कि आप इनका बायोलॉजिकल नेम, जिसे हम साइंटिफिक नेम कहते हैं, वो भी याद कीजिए और इनका कॉमन नेम जो हम इन्हें कॉमनली बुलाते हैं वो भी याद कीजिए। दोनों याद करना ज़रूरी है। चार डायग्राम्स ही शो किए गए हैं तो आप ये देख लीजिएगा एक बार। और इजी याद होने के लिए ये एक स्लाइड बनाई है, इस स्लाइड को आप पॉज करके देख लीजिएगा। अब हम आ गए हैं Class Aves पे। Aves को Aves इसलिए कहा जाता है because due to presence of feathers and most of them can fly. तो क्योंकि इनमें फेदर्स होता है यानी पंख होता है जिससे ये उड़ते हैं, and most of them can fly except ostrich. Again एक स्टार में आ गया यहाँ पे, स्टार जहाँ पे आ जाए आप समझ जाइए कि वो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो फ्लाइटलेस बर्ड कहते हैं ऑस्ट्रिच को क्योंकि ये उड़ती नहीं है, हालाँकि इसमें फेदर्स भी होता है और ये Aves की कैटेगरी में भी आती है, लेकिन हम इनको फ्लाइटलेस बर्ड कहते हैं। दे हैव बीक्स होती है। Four limbs are modified into wings. इस लाइन का क्या मतलब समझ में आया आपको? देखिए मैंने आपको लिम्स के बारे में बताया था, बताया था मैंने आपको लिम्स के बारे में। Limbs are of two types, hind limbs and fore limbs. Fore limbs होती हैं जो फ्रंट वाली लिम्स होती हैं और हिंड लिम्स जो होती हैं वो पीछे वाली जो लिम्स होती हैं। They may be in pairs और not in pairs but they are in pairs. तो इनकी जो फोर लिम्स होती हैं वो मॉडिफाई होके विंग्स में कन्वर्ट हो जाती हैं और hind limbs have scales and modified for walking, swimming and clasping on the trees. Yes, they can swim और वॉकिंग के लिए भी, बिकॉज आपने देखा होगा कि चिड़िया जब पेड़ पे होती है तो चलती है, फीट भी आपने देखे होंगे। और clasping on the tree branches मतलब ट्री के ब्रांचेस पे चढ़ने के लिए भी उसको ज़रूरत होती है हिंड लिम्स की। ड्राई स्किन इनकी होती है क्योंकि उनकी, इनके जो टेल के बेस में कोई ऑयल ग्लैंड नहीं होता है, इसलिए वो स्किन बहुत ड्राई होती है। Endoskeleton is fully ossified bony, इसका मतलब ये है कि इनके बहुत ही छोटे-छोटे बोन्स होते हैं और ये उनका एंडोस्केलेटन बोनी होता है। The long bones are hollow with the air cavities pneumatic. Pneumatic star लगा रही हूँ यहाँ पे मैं। न्यूमैटिक होता है एक एयर कैविटी। न्यूमैटिक बोन्स वो बोन्स होते हैं जो हॉलो होते हैं और उनमें होती है एयर कैविटीज। क्या करते हैं ये देखिए, Aves में क्या होता है कि जो रेस्पिरेटरी सिस्टम होता है इनका, ये इनके न्यूमैटिक बोन्स के साथ रिलेट करता है उस, और ये जो न्यूमैटिक बोन होती है वो Aves को रेस्पिरेशन में हेल्प करती है। इतना ही समझिए। Digestive tract has abdominal chambers, crop and gizzard. अब ये क्रॉप एंड गिजार्ड कुछ इस टाइप का स्ट्रक्चर होता है। अभी मतलब मैंने आपको बेसिक सा स्ट्रक्चर बताया है, सो डोंट गेट कंफ्यूज कि नहीं डायग्राम में तो ऐसा है, मैम तो यहाँ पे टॉफ़ी जैसा कुछ बना रही है, नहीं है टॉफ़ी नहीं है, इस टाइप का मैं आपको बता रही हूँ। क्रॉप में क्या होता है, इन्होंने जो खाना खाया वो थोड़ी देर के लिए स्टोर हुआ, गिजार्ड में गया। गिजार्ड का काम होता है ग्राइंडिंग की तरह, जो हमारा मिक्सचर जार होता है जैसे कि वो ग्राइंड करता है, इसी तरीके से गिजार्ड का भी फंक्शन होता है। और यहाँ पे जो मैंने ऐसे, हम्म, हॉर्न्स टाइप के बनाए हैं, ये कुछ नहीं है, ये ग्लैंड्स होते हैं जो फिर जिनका काम होता है जूसेस देना या फिर मिक्सिंग, मिक्सिंग ऑफ फूड करना। क्यों ये ग्रिंड गिजार्ड वाला स्ट्रक्चर क्यों पाया जाता है ऐसी चीज Aves में भी, और हमने जब आर्थ्रोपोडा का पढ़ा था तो उसमें भी हमने और भी बहुत सारे ऐसे एनिमल्स हैं जिनमें क्रॉप एंड गिजार्ड का स्ट्रक्चर होता है। तो क्रॉप एंड गिजार्ड का जो डाइजेशन सिस्टम होता है उसमें गिजार्ड का काम होता है कि वो एनिमल्स जो गलती से स्टोन्स या सैंड्स भी फूड के पार्टिकल्स के साथ खा लेते हैं तो उस पार्टिकल को ब्लेंड और ग्रिंड करने में काफ़ी हेल्पफुल रहता है, इसलिए ये स्ट्रक्चर ऐसे, अ, ऐसे एनिमल्स के लिए होता है। फोर चेम्बर्ड हार्ट होता है इनमें, वार्म ब्लडेड होते हैं, ये देखिए होम्योथर्मस कहते हैं जिन्हें हम, यहाँ पे स्टार लगा देती हूँ। Hence able to maintain their body temperature. पता है हमें कि जो वार्म ब्लडेड एनिमल्स होते हैं वो अपने बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन कर सकते हैं। रेस्पिरेशन इनका लंग से होता है, एयर सैक्स प्रेजेंट होता है, सेक्सेस इनके सेपरेट होते हैं तो sexual reproduction they show. Internal fertilization होती है इनमें, और तो और ये ओविपेरस होते हैं, एगलेइंग होते हैं और डायरेक्ट डेवलपमेंट होता है इनमें।
और मैं इनके एग्जाम्पल्स बता देती हूँ। Corvus, crow, Columba pigeon, Psittacula parrot, Struthio ostrich, Pavo peacock, Aptenodytes penguin and Neophron vulture. तो ये जो एग्जाम्पल्स हैं ना इनके, इन एग्जाम्पल्स को याद कर लीजिए। और ये एग्जाम्पल्स बहुत अब ईजी होने वाले हैं। में चार ही डायग्राम दिए इनमें से। Class मैमेलिया है जिसे हम कॉमनली mammals बोलते हैं। इनके ग्रुप, इनके मैमेलिया Class के जितने भी एनिमल्स हैं उनको mammals कहते हैं। Habitats found in variety of habitats. अच्छा, जो सबसे ज़्यादा हैबिटेट जो एनिमल शो को शो करते हैं वो होते हैं एनिमेलिया। देखिए ये आपको पोलर आइस कैप्स में मिलेंगे, डेजर्ट्स में मिलेंगे, mountains, forest, grasslands, dark caves and some adapted to fly even and some live in water. यानी ऑलमोस्ट हर टाइप के हैबिटेट्स में ये पाए जाते हैं। यूनिक फीचर इनका ये होता है कि इनमें होता है मिल्क प्रोड्यूसिंग ग्लैंड, जिसे हम मैमरी ग्लैंड कहते हैं। स्टार लगा रही हूँ यहाँ पे मैं, by which young ones are nourished. तो इनमें मैमरी ग्लैंड्स होता है जो कि जिसे हम मिल्क प्रोड्यूसिंग ग्लैंड्स बोलते हैं, जिससे ये अपने यंग वंस को नरिश करते हैं। टू पेयर्स ऑफ लिम्स इनमें पाया जाता है जो walking, running, climbing, burrowing, swimming और फ्लाइंग के लिए होता है। यूनिक स्किन इनकी होती है क्योंकि उसमें हेयर्स प्रेजेंट होता है। स्टार लगा रही हूँ यहाँ पे मैं। एक्सटर्नल ईयर इनमें प्रेजेंट होता है। डिफरेंट टाइप्स ऑफ टीथ होता है जो कि जॉ में प्रेजेंट होता है, क्योंकि अलग टाइप का इनका ईटिंग हैबिटेट होता है, इस वजह से इनका टीथ का स्ट्रक्चर भी बहुत ही डिफरेंट होता है। फोर चेम्बर्ड हार्ट होते हैं, होम्योथर्मस यानी वार्म, वार्म ब्लैडर होते हैं, तो अपने टेम्परेचर को, ये बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन रख सकते हैं, है ना। देखिए आप ह्यूमंस भी इवन mammals में ही आते हैं और हमें पता है कि जब हमें ठंडी लगती है तो हम गर्म चीज़ों को पहन लेते हैं, या फिर हम खुद को, हमारी बॉडी अडेप्ट करती है डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों से, जैसे शिवरिंग होना, गर्मियों में स्वेटिंग होता है, जिस ये सारी चीज़ें जो होती हैं ये, ये बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए ही होती है। रेस्पिरेशन बाय लंग्स, सेक्सेस इनके सेपरेट होते हैं, again sexual reproduction, internal fertilization, viviparous होते हैं, फ्यू एक्सेप्शंस। एक्सेप्शंस के एग्जांपल मैं आपको बताऊंगी। डायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, एग्जांपल इनका ओवी, ओवी पेरस में जो होता है एग्जांपल होता है प्लाटिपस। वीवी पेरस में Macropus, kangaroo, Pteropus, camelus, monkey, rat, dog, cat, elephant, horse, dolphins, blue whale, tiger, lion, ये सारे एग्जाम्पल्स होते हैं। और हमारी NCERT में इन चारों के डायग्राम शो किए हैं। यहाँ पे कुछ और डायग्राम्स हैं, देख लीजिएगा आप पॉज करके। अब एक इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताने जा रही हूँ कि chapter का जो एंड है वो तो हो चुका है, लेकिन यहाँ पे एक पूरे chapter की जो समरी कहते हैं ना जिसे, वो समरी है यहाँ पे।
और उस समरी को ही हम देख रहे हैं। तो यहाँ पे फाइलम्स दे रखे हैं और यहाँ पे level of organisation, symmetry, coeloms, segmentation, digestive system, circulatory system, respiratory system और डिस्टिंक्टिव फीचर्स दिए गए हैं और इसको याद करना फिर आपको आसान होगा। देखिए Porifera cellular level of organisation show करता है, उसके बाद यहाँ पे इन दोनों का tissue level of organisation show किया है, उसके बाद सब organ level of organisation show कर रहे हैं। यहाँ पे पोरीफेरा का मैनी सिमेट्री दिखाया है, इन दोनों का रेडियल दिखाया है और इसका इकिनोडर्माटा का भी रेडियल दिखाया है, बाकी सबका बायलेटरल होता है। सीलम देखिए यहाँ तक एब्सेंट, यहाँ तक एब्सेंट था प्लेटी हेलमिन्थस तक, उसके बाद सूडो सीलोमेट, फिर उसके बाद सब सीलोमेट है। सेगमेंटेशन भी एस्केलमिन्थस तक एब्सेंट था, उसके बाद प्रेजेंट है। डाइजेस्टिव सिस्टम भी प्लेटी हेलमिन्थस तक इनकम्प्लीट था, पोरीफेरा का एब्सेंट था, उसके बाद सब कंप्लीट है। सर्कुलेटरी सिस्टम भी एस्केलमिन्थस तक एब्सेंट था, उसके बाद प्रेजेंट है। रेस्पिरेटरी सिस्टम भी एस्केलमिन्थस तक एब्सेंट था, उसके बाद प्रेजेंट है। और ये डिस्टिंक्टिव फीचर्स जो हमने पढ़ाई की थी, तो ये पूरी चैप्टर की समरी है जिसे आपको एक बार देखना है। ये भी वही है, थोड़ा सा कलरफुल है तो आपको इजी रहेगा। आप एक बार वीडियो को पॉज कीजिए और देख लीजिए। ये पूरा चैप्टर का मैपिंग है जो फाइनल मैपिंग मैंने दिखाई है। देखिए kingdom Animalia, cellular level of organisation, tissue और ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, इसमें सिर्फ एक पोरीफेरा ही आया। फिर यहाँ पे टिश्यू और ऑर्गन लेवल बता को डिवाइड किया है। टिश्यू में हमारा आया है सीलेंटेरेटा एंड टीनोफोरा, और फिर हमारे ऑर्गन में आया है प्लेटीहेलमिन्थस, नेमेटोडा और ये सारे। लेकिन इसमें ये हैं सूडोसीलोमेट, ये है ए को ए सीलोमेट और ये है सीलोमेट। सीलोमेट में ये सारे आए हैं, उसमें भी नोटोकार्ड सिर्फ कॉर्डेट्स में प्रेजेंट है, बाकी सब में एब्सेंट दिखाया है। तो ये पूरा चार्ट मैप, पूरा चैप्टर का मैप है। आप अगर चाहें तो वीडियो को पॉज करके एक बार देख सकते हैं अच्छे से। सो स्टूडेंट्स, animal kingdom वाला जो हमारा चैप्टर था वो आज फाइनली फिनिश हो चुका है और मेरी प्लेलिस्ट में मैंने सारे वीडियोस को अपलोड भी कर दिया है। आप दोबारा देखना चाहें तो दोबारा देख लीजिए और अगर आपको कोई भी डाउट्स आए तो आप ज़रूर पूछिए। क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा। क्वेश्चंस अगर आपको नहीं हो रहे हैं तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं इसका भी एक सीरीज़ या फिर इसकी भी एक वीडियो बनाऊंगी ज़रूर। तो I hope कि आपको मैंने आज जितना भी समझाया वो आपको बहुत अच्छे से क्लियर है। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते हैं एक नए चैप्टर के साथ, एक नई हैप्पीनेस के साथ। सो तब तक के लिए टेक केयर ऑफ योरसेल्फ, बहुत अपना ध्यान रखिए और घर पे रहिए और पढ़ाई करते रहिए। कोई डाउट हो तो पूछते रहिए। और एक बात स्टूडेंट्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो को जितना हो सके शेयर भी कीजिए। तब तक के लिए take care of yourself and bye.